पुरगर सिलकर सक अंग्रेज सिंग जी बहुत अच्छे किसान है गन्ने के ये कोसा 13235 अरली गन्ना प्रजाती है जो कि पौध रोपित गिया गया था और ये मैं आपको इसलिए दिखाना चाहरा हूं कि पौध रोपित गन्ने में किस तरीके से अच्छी टिलरिंग हो सकती ह है खाब हो सकती है कि लिए निकल सकते हैं तो मैं ये आपको दिखाना चाहरा हूं तो ये जो गन्ना है देखे इसमें कितने टिलर निकले हुए मैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस गेरा बारा तेरा और ये मदर सूट मिला के 14 टिलर है इसमें इस क्लिप के मार निष्जम से मैं ये दिखाना चाहरा हूं कि इसे करहरा है तो फैस JACK नहीं होती है ता बहुत अश्य टिलरिंग क्या हुआ वह पाया पूरा समय भी करेंगे तो तो और भी टिले निकलाएंगे करना ही नहीं पड़ेगा और कितना यह विश्वास के साथ करें मुझे ऐसी उम्मीद नहीं थी पाउध रोपित गन्ये में इतनी अची टिलिरिंग हो जाएगी तो मैं इस क्लिप के माध्यम से यही मैं दिखाना चाहरा हूं कि बा है तो आपको ज्यादा विश्वास है और लगाने से एक तो जो है हमारे गन्ये की जो बीजवाला गन्या है उसकी बचत होती है तो आप देख रहे हैं सामने यह हमने एक फुट की दूरी रखी थी तो आप तो लग रहा कम पढ़ जाएगी लेकिन सुरुआत में यह बहुत कम पढ़ रहा तो इसको डेड़ फुट जो है यहां की पजाए यहां आजाए अच्छा डेड़ फिट पर आजाए तो कोई दिक्कत नहीं तिल रिंग के हिसाब आपको लगता दूरी बढ़नी चाहिए नहीं से भी हो सकता है मतलब लेकिन इतना नहीं हो सकता है इतना नहीं बहुत बहुत धन्यवाद अंग्रेज सिंगी